स्वागत है आप सभी का आज के मौसम समाचार में। मौसम की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब कीजिए Newlivetips चैनल को और दबाएं बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दिल्ली एनसीआर में अब एक बार फिर गर्मी का प्रकोप शुरू हो गया है। राजधानी वासी कई दिनों से गर्मी का दंश झेल रहे हैं। आने वाले समय में दिल्ली एनसीआर के साथ साथ कई राज्यों में गर्मी का प्रकोप और बढ़ने के आसार जताए जा रहे हैं। कल भीषण गर्मी के चलते अधिकतम तापमान 43 डिग्री रिकॉर्ड किया गया, तो वहीं आज और कल का तापमान 43 डिग्री का पूर्वानुमान जताया गया है। हालांकि कल हल्की बारिश या बूंदाबांदी के साथ आमतौर पर बादल छाए रहने की संभावना जरूर जताई गई है, लेकिन पारा 43 डिग्री तक रहने का अनुमान है, जिससे कि गर्मी से कोई राहत मिलती नजर नहीं आ रही है। IMD के दिल्ली स्थानीय केंद्र के मुताबिक आज दिल्ली में अधिकतम तापमान 43 डिग्री सेल्सियस के बरकरार रहने की संभावना है, तो वहीं दिल्ली एनसीआर में आज दिन के समय सतही तेज हवाएं चल सकती हैं। इसके चलते लोगों को गर्म लू का दंश झेलना पड़ेगा। हालांकि दिन के कई लगातार लोगों से गर्म हवाओं से दो से चार होना दिनों से लगातार लोगों को गर्म हवा से दो चार होना पड़ रहा है। 21 मई को दिल्ली में अधिकतम तापमान 42 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जो सामान्य से 3 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा रहा। हालांकि इससे कुछ राहत मिलने की उम्मीद भी जताई गई है, लेकिन 23 मई को पारा 43 डिग्री तक रहने की संभावना जताई गई है। इसके बाद इसके अगले चार दिन तक कम रिकॉर्ड होने की संभावना है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक 23 से 27 मई के दौरान आमतौर पर हल्की बारिश या बूंदाबांदी के साथ आसमान में बादल छाए रह सकते हैं। राजधानी दिल्ली में आज से और कल मई में आधा तूफान के साथ बारिश होने की संभावना जताई। राजधानी दिल्ली में 23 और 24 मई को आंधी तूफान के साथ बारिश होने की संभावना जताई गई है। इसके चलते तापमान क्रमशः उनतालीस से 36 डिग्री तक रहने का पूर्वानुमान जताया गया है। वहीं 26 और 27 मई को बारिश या गरज के साथ छींटे आने की संभावना है, जिसके चलते अधिकतम तापमान 37 से 38 डिग्री तक रिकॉर्ड किया जा सकता है। बात करें दिल्ली की आबो हवा की, तो यहाँ भी कल वायु गुणवत्ता का स्तर खराब श्रेणी में रहा।